सरकार की तमाम एजेंसियाँ चौकन्नी हो गई हैं, निगरानी बढ़ा दी है, छापेमारी हो रही है, रेड डाली जा रही है और नए नए खुलासे हो रहे हैं टैक्स चोरी के। आज हम दिन की सबसे बड़ी खबरों में ऐसे ही दो तीन बड़े मुद्दों पर बात करेंगे जहाँ सरकार की एजेंसियों ने दरअसल बड़े खुलासे किए हैं टैक्स चोरी के। पहला मामला ईडी। चलिए ईडी चलते हैं। ईडी ने ऑनलाइन गेमिंग कंपनियों पर सख्ती की है। ईडी ने विदेश में रजिस्टर्ड और भारत में काम कर रही ऑनलाइन गेमिंग कंपनियों पर शिकंजा कसा है। इन कंपनियों पर घुमा फिराकर चार हजार करोड़ रुपए विदेश से भेजने का शक है। ये मामला फेमा कानून के उल्लंघन से जुड़ा हुआ है। सर, पूरा मामला क्या है?
भारत में ऑनलाइन गेमिंग के नाम पर, जैसे आप ऑनलाइन जुआ या ऑनलाइन गेमिंग को ऑनलाइन गैम्बलिंग भी कह सकते हैं, इसमें कई तरीके के फ्रॉड एक साथ हो रहे हैं और और भारत के लोग इन सारे फ्रॉड्स का शिकार भी हो रहे हैं और भारतीय भारत के भीतर ये, ये गेम्स जिस तरह से पॉपुलर हुए इनके पीछे कई सारे आयाम। और समझिए कि ईडी ने अपने जो छापे मारे पाँच छः राज्यों में और इसे समझने की कोशिश की, वो बहुत ही बहुत कायदे से बुना हुआ एक किस्म का फ्रॉड है जो ऑनलाइन गैम्बलिंग के तौर पर चल रहा है। भारत में काम करने वाली जितनी भी ऑनलाइन गेमिंग कंपनियाँ हैं, पहले समझिए जिनके गेम्स आप अगर खेलते होंगे, रमी, पोकर या जिस तरीके की, इसमें अधिकांश कंपनियाँ ऐसी हैं जो दुनिया के बहुत छोटे देशों में, ऐसे आइलैंड देशों से में रजिस्टर्ड हैं, जिनमें जिनमें माल्टा है, साइप्रस है, कुराकाओ है, इन देशों से। इनमें से कई सारे ऐसे देश हैं जो टैक्स हेवन हैं, जो घोषित तौर पर टैक्स हेवन है, जहाँ जिनके बारे में कोई जानकारी नहीं मिलती। ये कंपनियाँ भारत में मोबाइल गेमिंग के लिए अपने ऐप्स देती हैं जिनको आप डाउनलोड करते हैं। भारत में उन ऐप्स के बदले जो ट्रांजैक्शंस किए जाते हैं, जो कमाई लोग अपना पैसा लगाते हैं और जो बचाते हैं और जो मुनाफा होता है कंपनी को, उसका उसके ट्रांसफ़र के लिए भारत में किसी भारतीय व्यक्ति के नाम से एक प्रॉक्सी अकाउंट खोला जाता है। उस अकाउंट का इस गेमिंग, उस अकाउंट होल्डर का इस गेमिंग कंपनी या ऑनलाइन गेमिंग के बिजनेस से कोई रिश्ता नहीं होता, यानी उसका वो कुछ दूसरा काम कर रहा होता है, उसके नाम से एक प्रॉक्सी अकाउंट खोला जाता है। उस ऐसे प्रॉक्सी अकाउंट का एक पूरा नेटवर्क है जिन नेटवर्क के जरिए ये पैसे ट्रांसफ़र किए जाते हैं और ये पैसा बाद में भारत से सर्विसेज का एक्सपोर्ट दिखाकर उस चैनल से विदेश ले जाया जाता है और इस पर टैक्स नहीं दिया जाता, जबकि एक तरीके की सर्विस है जिस पर भारत में आमतौर पर कमाई पर टैक्स लग रहा है, पर जो कारोबार करने वाली कंपनियां हैं वो इसे एक्सपोर्ट बताकर विदेश ले जाती हैं। ईडी ने अपने छापों में बैंक अकाउंट्सों से मिली जानकारी के बेस पर कई सारे हवाला ट्रेडर्स को भी पकड़ा है, हवाला ऑपरेशंस को भी पकड़ा है जिसमें में शामिल है। और ये शायद भारत के में ऑनलाइन गेमिंग गेमिंग में में अभी तक का सबसे बड़ा फ्रॉड है, जिसमें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फेमा के नियमों का भी उल्लंघन हो रहा है, बैंकिंग व्यवस्था के नियमों का भी उल्लंघन हो रहा है और बाकी जो नियम भारतीय वित्तीय सेवा को लेकर उसमें भी उल्लंघन हो रहा है। और इसलिए इस छापे के बाद ईडी की तरफ से कार्रवाई शुरू की गई है। आपको याद होगा कि इससे पहले भी पिछले तीन महीनों में, चार महीनों में ईडी ने और तमाम एजेंसियों ने इन ऑनलाइन गेमिंग कंपनियों को लेकर अलग अलग जगह से नोटिस भेजे थे। क्या कोई क्रैकडाउन होगा? क्या ये ऑनलाइन गेम्स बंद होंगे? क्या सरकार इन्हें बंद करेगी? ऐसा स्पष्ट नहीं है, है भी क्लियर नहीं है, लेकिन घोटाला काफ़ी बड़ा दिखता है प्रत्यक्ष रूप से, ऐसा जो आंकड़े हमारे सामने आ रहे हैं।
अब जब आप अगली बार गेम कोई खेलें और ऐप डाउनलोड करें तो ये सोचिएगा कि इसके पीछे कितना बड़ा तंत्र, कितनी बड़ी टैक्स चोरी, कितना बड़ा गलत काम चल रहा है। सर, एक सवाल ये कि इन पर नियंत्रण क्यों नहीं लग पाता है?
नियंत्रण, और इसमें एक चीज शुभम और ध्यान रखने वाली बात है, ये केवल गेम्स नहीं है, क्योंकि गेम्स मोबाइल के जरिए खेले जा रहे हैं तो इसके पीछे लोगों के पैन कार्ड नंबर्स भी लगे हुए हैं, आधार कार्ड भी हैं, उनके पर्सनल डेटा भी हैं जो इस गेम के साथ शेयर हो रहे हैं। वो भी मतलब ये केवल स्कैमिंग टैक्स चोरी नहीं है, डेटा की भी आ, की भी स्कैमिंग हो रही है और डेटा की भी चोरी हो रही है। सरकार दरअसल ये तय नहीं कर पा रही है कि उसे ऑनलाइन गेमिंग का आखिर करना क्या है। ऑनलाइन गेमिंग की कमाई पर गैम्बलिंग वाले वाले प्रावधानों के तहत टैक्स तो लगा दिया गया है। अभी भी लॉटरी और ऑनलाइन जुए को लेकर भारत में कानून बहुत स्पष्ट नहीं है। आप पिछले तीन महीने चार महीने से सरकार ये इस बहस में तो लगी है कि इस पर टैक्स कैसे लगाया जाए, जीएसटी कैसे लगाया जाए, किसके हाथ में कितना टैक्स लगाया जाए, पर ये गेमिंग जेन्युइन है कि नहीं, ये लीगल है कि नहीं और इससे होने वाले नुकसान क्या हैं, इसके बारे में हमें जानकारी नहीं है। जबकि लॉटरी और जुआ जिसको लेकर भारत में पहले का, काफ़ी लंबी बहस होती रही है, उस पर प्रतिबंध है। कुछ ही राज्य ऐसे हैं जिन्होंने अपने राज्य की लॉटरियां निकाल रखी हैं, लेकिन ऑनलाइन गेमिंग को लेकर भारत में कानूनी स्तर पर एक बड़ा वैक्यूम, एक शून्य। अभी हाल में तमिलनाडु की सरकार ने भी इस पर एक फैसला लिया था गेमिंग को रोकने का, पर राज्य सरकारें इस तरीके के मामलों पर फैसले लेती हैं और उसको लेकर बहुत काफ़ी ज़्यादा मतभेद है। अब जब इतने बड़े घोटाले खुल रहे हैं हमारे सामने, जिसमें केवल टैक्स की चोरी ही नहीं हो रही, लोगों की निजी डेटा की प्राइवेसी की चोरी हो रही, भारत के बैंकिंग तंत्र का दुरुपयोग किया जा रहा है, तो सरकार को जरूर यह फैसला करना चाहिए। उम्मीद है कि डिजिटल इंडिया का जो बिल आने वाला है, जिस पर हमने कल चर्चा की थी, उसमें शायद सरकार कोई प्रावधान करेगी और उसे करने ही चाहिए।